हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों के लिए स्पेशल खस्ता आटे के रोट। इसके लिए हमें अपनी इच्छा अनुसार आटा लेना है, जितना बनाना चाहें, और उसमें मोयन डालने के लिए हम घी डालेंगे मोयन के लिए, और उसको आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप जितने खस्ता बनाना चाहें उस हिसाब से घी डाल सकते हैं। मैंने दो कटोरी आटे में चार बड़े चम्मच घी डाला है और उसमें स्वाद अनुसार बूरा, खांड या चीनी मिक्स कर लें। और अब इसमें सौंफ लें और उसको अपने हाथ पे अच्छे से मसल के इसमें मिक्स करें। इसकी बड़ी अच्छी खुशबू आती है इसमें। बच्चे खाते हैं, बहुत खुश, खुशी से खाएंगे। और आधा चम्मच डालेंगे इसमें हम बेकिंग पाउडर, इससे बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और आप इसको सर्दी में आराम से चाय के साथ खा सकते हैं, बच्चों को दीजिए, वैसे ही खा लेंगे। थोड़ी छोटी भूख के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये, और बच्चों को फ़ायदा भी करता है ये। अब सर्दियाँ अच्छे से शुरू हो गई हैं, आप इसको बना के रख लीजिए। मैंने इसको दूध से मांडा है, आप इसको पानी से भी मांड सकते हैं आटे को। और इसके लिए बहुत कम दूध लगता है। मैंने आधा ग्लास दूध लिया था और ये आधे ग्लास से भी बहुत कम लगेगा ये। देखिए इसको, इसका जो डो लगाना है बहुत हार्ड नहीं लगाना है, मीडियम सॉफ्ट डो लगाना है। ज़्यादा हार्ड लगाएंगे तो ये थोड़े हार्ड बनेंगे, थोड़ा मीडियम सॉफ्ट डो लगाना है इसका। और धीरे धीरे दूध डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो बना लीजिए, मीडियम सॉफ्ट डो बना लीजिए। ये देखिए कितना कम दूध लगा है इसमें। मैंने आधा ग्लास लिया था, उससे भी कम लगा है, चौथाई कप दूध बच गया है। देखिए आटा तैयार है, इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे रेस्ट के लिए। अब थोड़ी देर बाद हम इसकी छोटी-छोटी पेड़ियाँ बना के, और ये जितना साइज़ आपको बनाना हो उस हिसाब से इसका आकार सेट कर लीजिए। बड़े छोटे किसी टाइप के बना सकते हैं, पर छोटे बना लेते हैं तो ये है कि बच्चे लोग खाते हैं तो वेस्ट नहीं होता है। जितना खाना चाहें आप उस टाइम ले सकते हैं। आप इसको हमने नॉन स्टिक तवे पे रखा है, आप लोहे के तवे पे भी आराम से बना सकते हैं। और लेकिन इसको आपको धीरे गैस पे बनाना है, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखनी है। और अगर आपको लगे कि ज़्यादा हो गया है, ये गर्म हो गया है, तो आप इसको धीरे धीरे बीच में बंद कर दीजिए गैस को, ताकि तवे की गैस से ही या नॉन स्टिक पैन की गैस ठंड गर्मी से ही ये सिकते रहेंगे। तो बीच बीच में इसको बंद करके कभी चला के धीरे गैस पे इनको हर तरफ से सेक लीजिए। मैंने इसको दो तरह से बनाया है, एक तरह से मैंने इसको तवे पे सेका है और दूसरा मैं इसको airfryer में सेकूंगी, उसमें बहुत tasty बनते हैं। देखिए अब इसको ये देखिए, अब इसको हम धीरे गैस पे अलट पलट के सब तरफ़ से गोल्डन भून लेंगे। आप चाहें तो हल्का घी लगा सकते हैं, पर इसके अंदर घी है और नॉन स्टिक तवे पे हम बना रहे हैं हम पैन में तो इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ेगी घी लगाने की। ये देखिए कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। इसको हम दोनों तरफ़ से और साइडों से इसके व्हील टाइप रख के इसको सेक लेंगे। इधर मैंने इसको एयर फ्रायर में भी सेका है, देखिए ये। एयर फ्रायर पे मैंने इसको चार पाँच मिनट के लिए रख दिया है। बहुत खस्ता सिके हैं ये भी। देखिए ये तैयार हैं, मैंने सब तरफ़ से घुमा घुमा के इनको भून लिया है। देखिए, देखो आप, बहुत सॉफ्ट है ये, देखने में लग रहा है, पर अंदर से देखिए कैसे चिमटा लगाने से थोड़े से देखो टूट रहे हैं। बहुत अच्छे खस्ता बने हैं। धीरे गैस पे आराम आराम से बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। और ये एयर फ्रायर वाले भी बन के तैयार है। देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आ रहा है इसमें भी। ये देखिए दूसरी तरफ़ से देखिए देखिए बिल्कुल रेडी है ये भी। ये देखिए तो आप इसको किसी भी टाइप में बना सकते हैं, किसी टाइप से बना सकते हैं, एयर फ्रायर में या तवे पर, देखिए। और इस तरह से सर्दियों में खाइए, खिलाइए और सर्दी का मज़ा लीजिए। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.